आज इस पाम का अलनासस करना है तो चलिए इनिशियेट करते हैं लेकिन उससे पहले बहुत-बहुत स्वागत है आप सबका जुबिटर की फिंगर रिंग फिंगर लगभग एक समान है बल और बुद्धी में सामझस से बिठाना जानते हैं रिस्क वहीं पर लेते हैं जहां पर सिर्फ बेनिफिट हो नुकसान उठाना इन्हें अच्छा नहीं लगता लिटल फिंगर पहले परव तक पहुँच रही है टाइम को पैसे को वर्क को मैनेज करना चानते हैं लो सेट है शब्दों का भौप आया जाता है कोई भी गटना करम हो या सिचुएशन हो सही तरीके से शब्दों में ढाल करके आप बया नहीं कर पाते हैं आप कहना कुछ चाहते हैं कह कुछ और देते हैं सामने वाला आपको ही गलस समझ लेता है अंगुठा अच्छा है आपका प्लानिंग आप अच्छे से बनाना जानते हैं इंप्लिवन्ट भी आप सही तरीके से करना जानते हैं Compromising Nature ऐसे आपका नहीं है, लेकिन जिने आप पसंद करते हैं, उनके लिए compromise करने के लिए तयार देते हैं. अंगुठा आपका Backside Tilted है, Backside Tilted अंगुठा आपको मिलंसार सोहव देता है, ऐसे लोगों के दोस्तों की संख्या अधिक होती है. उंग्लियों के बीच में space नहीं है, ऐसे लोग खर्चेले कम होते हैं, खर्चेले कम होने की वज़े से money management आपका अच्छा रहता है, आख बंद करके आप किसी पर भी भरोसा नहीं करते. अंग्ठी का ये वाला पार्ट ज्यादा उभार लेवे हो, चौड़ा हो, चप्टा हो, गुस्से की अधिक्ता इन लोगों के अंदर देखने को मिलती है. जुपिटर की finger यदि जुख जाए middle finger के तरफ ये धार्मिक भावनाओं को बरहावा देती है. अंग्ठी का ये वाला पार्ट बाहर की तरफ देख रहा होता है, ऐसे लोगों के अंदर business sense काफी strong वाला पाया जाता है, अगर ये business या वैपार करते हैं, प्रस्ति कितना भी negative हो जाए, नकरात्मक हो जाए, मुनाफ़ा कमा लेते हैं. हाट लाइन आपकी इनिशेट होते हुए दिखाई दे रही है, ना तो जुपिटर से, ना सटन से, मद्दे से हैं, दोनों के गुन हैं, पैसा और परिवार बराबर से महतपूर्ण हैं आपके लिए. हाट लाइन आपकी तूट तूट के चल रही है, हाट लाइन का तूट तूट के चलना अच्छा नहीं होता है, ऐसे लोगों के जीवन में जब तक हाट लाइन आपकी ब्रेक लेके चल रही है, उस आयू तक समस्याएं जंजट लगी रहती हैं. माइंड लाइन और लाइफ लाइन पर काफी वक्त तक बंधन योग चल रहा है बंधन योग जब तक आपकी हतेडी में एक्टिवेट रहता है ये सही माइने में आपको सफल होने नहीं देता सफल तो मिलती भी है तो आपकी काबिलियत से बहुत कम बंदर योग से आजादी मिलने के बाद आपकी माइंड लाइन इनिशेट होते हुए दिखाई दे रही है जुपिटर से जुपिटर से माइंड लाइन का इनिशेट होना अच्छा होता है ऐसे लोग अपनी शम्दाओं का सही से आकलन कर पाते हैं इसलिए जिस भी फिल्ड का चुनाओ करते हैं सही करते हैं सफलता है नहीं अधिक मलती है जीवन बर ये सफल भी ज़्यादा होते हैं समस्ya ये है, mind line आपकी jopiter से initiate हुई है, लेकिन, तो टोटके चल रही है, एक certain age तक, mind line आपके break लेके चल रही है, mind line आपके breaking लेके चल रही है, संघर्श को पढ़ावा देता है, आपको सफलता आपके मन के मताबिक, मिलते हुए एक particular age तक दिखाय नहीं दे रहा है, लेकिन उसके बाद से चीज़ें बेतर हो जाएंगी, इस बीच में संगर्शुत थोड़ा जादा है, एक लिए 30 तक, 30-31 के बाद से चीज़ें बेतर हो जाएंगी, इतनी बड़ी माइंड लाइन जिनकी भी होती है, अतिग्यानी होते हैं, जिस वे फिल्ड में रहते हैं, उस फिल्ड का डिप नॉलेच इनके पास होता है, ये माइंड लाइन आपको थोड़ा सा तनाशाही रवईया देता हुआ भी दिखाई दे रहा है, आपका तनाशाही रवईया निखर के सामने आएगा, जब आप 30 प्लस हो जाएंगे, अभी फिल्लाल आपको ये फिल नहीं हो रहा होगा, या इस तरह का नेचर आपका नहीं होगा, क्योंकि माइंड लाइन बंधन योग से चल रही है, आजाद भी होगी, टूट टूट के चल रही है, तो प फैमिली में वो बिलकुल नियम की तरह लागो हो जाना चाहिए, इस उतनी बड़ी माइंड लाइन जिनकी भी होती है, इनका अपनी लाइफ पार्टनर को लेकर एक्सपेक्टेशन्स काफी हाई रहता है, माइंड लाइन हलका सा जुकाओ ले ले, मार्स के तरफ हलका सा जुकाओ दिखे आपको, ये लोगती ग्यानी होते हैं, समय के साथ पुट को ढ़लना अच्छे से जानते हैं, और इनको पता होता है कि कहां पर गुस्सा दिखाने से नुकसान जाएगा, और कहां पर गुस्स घुषसां दिखाने से कोई अंतर नहीं पड़ता है मतलब घुषसा इनको आता भी है तो समझदारी के सатथ गुसा दिखाते हैं जहां लगता है गुसा दिखाने से नुकसान जाएगा वह शांतिसे आराम से निकल जाते है काफी समझदार होते हैं लाइफ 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 लाइन आपकी जुपिटर से inisuate हुई है मन की सभी इक्छान लगबर कुरी हो जाएंगे और इस तरह से यहाँ से आपकी एक नई लाइफ लाइन initiate होते भी दिखाई दे रही है और साथ ही इसे branches भी निकल रहा है lifeline से branches का निकलना ऐसे लोगों का foreign settlement होता है यदि ये करना चाहे विदेश जाकर के रहना चाहे तो असानी से ये लोग विदेश में जाकर के वही के होके रह जाते हैं दूसरा इसका फाइदा ये होता है इस तरह की lifeline का वैपार के शेत्र में ये आपको बड़ी सफ़ता देता है बिजनस में ऐसे लोग अच्छा प्रदर्शन करते है lifeline आपके निशेट होते हुए ऐसे तो moon mount से दिखाई दे रहा है लेकिन ये तोटके चल रहा है तो इसका बहुत ज़्यादा फाइदा मिलता हुआ फिलाल आपको दिखाई नहीं देता समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि आपका लग line कहीं से भी निशेट हो अगर वो तोटके चल रहा है फैल गया है benefit नहीं देता है एक लग line आपकी अच्छी खासी इनिशेट होते वे दिखाई दे रही है राहु से राहु से लग line का इनिशेट होना बताता है इन लोगों का भागी उदय 28 के बाद होता है उससे पहले संगर्श रहता है इसके साथ ही लग line आपकी देख भी रही है वेनस के तरफ वेनस माउंट से लग line के इनिशेट होना बताता है इन लोगों का भागी उदय शादी के बाद होगा जुपिटर का माउंट आपका बहुत ज्यादा डिस्टरब है जुपिटर के माउंट को स्पेस कम मिलता है या जुपिटर का माउंट छोटा आपको देखने में लगी ये आपके पारिवारिक सुखों में कमी करता है इसलिए जिन लोगों के हाथ में ब्रस्पती का परवत सही नहीं रहता इन लोगों की फैमिली लाइफ कभी भी अच्छी नहीं रहती फैमिली लाइफ, सोशल लाइफ, मैरेज लाइफ, कुछ भी सही नहीं रहता समस्याएं रहती हैं और जीवन भर इस बात का दुख इनको रहता है भले कितने भी सफल हो जाए अब बट फैमिली के साथ अंडरस्टैंडिंग सही नहीं हो पाती है आप चाहते हैं आपकी मैरेज लाइफ में या फैमिली लाइफ में इशूज ना हो जिपिटर के रेमेडीज आपको करने होगे सटन का माउंट फ्लैट है, आलसी नहीं है अगर काम आ जाए तो आलस अभूल के उस काम में लग जाते हैं मेनत ही है जितनी मेनत उतनी सफल्दा देता हुआ, सटन का माउंट दिखाई दे रहा है सन माउंट फ्लैट है हलका सा दबावा है सन माउंट प्रॉब्लम क्या हुई है, आपकी हाट लाइन उपर के तरफ शिप्ट हो गई है हाट लाइन का उपर के तरफ यानि उंगलियों के तरफ मूव करने से आपके परवतों के शेत्रुफल में कमी आ जाती है परवतों के शेत्रुफल में कमी आने का मतलब है संगर्श का बर्णा सफ़ता में देरी क्योंकि गुणों में कमी आ जाती है Saturn के माउंट को Space कम मिला Jupiter के माउंट को Space कम मिला हुआ है Sun माउंट को भी Space कम मिल रहा है ऐसा नहीं कि बहुत अच्छा अच्छे तरीके से उभर के सामने आ रहा है इसलिए आप सफल होंगे झिवन में ऐसा नहीं कि सफल्ता को नहीं मिले derived लेकिन वो उस तरह की सभलता जिस तरह की काबलियत है आपकी देरी से मिलते हुए दिखाई दे रही है कोई भी लाइन यदि सन मांट पे आपके सन लाइन को कारती है ऐसे लोगों का फैमिली से भी बाद रहता है खास करके मात अपिता से उतनी अच्छी understanding नहीं रहती है issues रहते हैं या issues बन जाते हैं कभी कभी ट्राइंगल अच्छा फासा है मन की सभी एक्षाएं लगबग आपकी पूरी हो जाएंगी आयू अभी उतनी जादा नहीं है आपकी से लिए sunline बनने की और तो है लेकिन अच्छे से बना नहीं है government sector में इन्हें अधिक सफलदा मिलती है बट या इडिया state sunline है या इस तरह की sunline है business में सफलदा मिलती है राजनती के शेत्र में सफलदा यह मिलता है ट्राइंगल काफी बड़ा है मन की एक्षाएं ब्ड़ी करवाता है और आपके sun mount पी जितना बड़ा triangle होता है, आपको सफलता उतनी बड़ी मिलती है sign अभी complete नहीं हुए है आपके हाथ में, यहाँ से यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन आगे यह dot dot के रूप में जा रहा है sign बनने की ओर है, पर बना नहीं है तो बंधन योग वैसे भी अभी बंधन योग से आपकी mind line या life line आज़ाद नहीं हुई है और बंधन योग की खामिया क्या होती है यह आपके किसी भी sign को complete होने नहीं देता, confusion बनाए रखता है ताकि आप फसे रहे ठीक है बंधन योग का खत्म जब होगा उसके बाद ही या उससे एक साल पहले आपके हाथ में सभी sign के लेडली दिखाई देंगे अभी उपापो की स्थिती है मतब चीजें साफ तोर पर नहीं समझ में आ रहे हैं लेकिन डॉट-डॉट के sign में है यह चीजें बननी start होई है अभी complete नहीं है लेकिन बन रही है यह complete हो जाएगी ऐसे लोगों का वेपार के शेतर में बड़ा नाम होता है यह business करना चाहें तो बड़ी level का business करते हैं यह sign complete होने के बाद और इसके साथ ही एक sign और है जो connection बना रही है Mercury और Sun के बीच में विदेशी धरती से संपर्क बनता है पॉर इनके कई trip इनके लगते हैं विदेश आना जाना लगा रहता है और यदि ये ऐसा कोई काम करें जहां विदेशी धरती से पैसा आए काफी मुनाफ़ा होगा और positive sign रहेगा यह इनके लिए उस तरह का वैपार करना जादा लाब पुरत रहेगा Mercury का माउंट अभी उतना अच्छा अच्छे तरीके से डवलप नहीं हो पाया है यहाँ पे लूप बनता हुआ देख रहा है बिजनस अंस का फिस्ट्रॉंग है आपका यह triangle complete हुआ नहीं है अभी तक दो हाथ मैंने देखे हैं जहां sign बनते बनते अभी complete नहीं हो पाए हैं इससे पहले भी उनकी विए बहुत ज़ादा नहीं थी आपकी विए बहुत ज़ादा नहीं यह से लिए और बंधनियोग उनके भी हाथ में था करके वहां पर वपार करते हैं आप अधिक सफ़ल होते हैं मारूस को स्पेस से नाम मिलने की विज़े से आपको इन सभी sign का फायदा देरी से मिलता हुआ दिखाईते रहा है इनमास आपका उतना अच्छा नहीं है आपको अपने हेल्थ को लेकर के ध्यान देनी की आविशक्ता है हेल्थ इशूज आ सकते हैं जीवन में इसलिए जितना हो सके खान पान का ध्यान रखिए और हन्मान 40 का पाट कीजिए मंगलवार को लग्जिरियस लाइफ होगी लेकिन ना बहुत ज़्यादा एरिक्षन होगा ना कम एरिक्षन होगा कभी कभी काम के पपरस से यदि आपको बिना लग्जिरी की लाइफ के जीना भी पड़े तो आप जी लेंगे यहाँ पर वेनिस माउंट के आसपस कहीं भी तिल के साइन का पाया जाना पहले तो माउंट देख लेते हैं लगबख वेनिस माउंट के करीब ही है ऐसे लोगों को जीवन में कभी न करी अपमान सहना होता है गल्ती इनकी नहीं होती है ऐसा नहीं कि नहीं कोई गल्ती की होती है गल्ती इनकी नहीं होती है लेकिन इसके बावजूत भी किसी की प्लानिंग की वज़े से फस्ते हैं प्लानिंग इनके खलाब की जाती है और planning करने वाले लोग भी इनके कोई करीबी होते हैं और खास करके यदि आप महिला मर्द हैं तो फिर महिलाओं से दूरी बना के रखिए और यदि महिला है तो पुरुशाओं से दूरी बना के रखिए क्योंकि इन लोग के जीवन में समस्याइं तो फिर मैंन की वजह से आएगा और वुमन है तो फिर मैंन की वजह से आएगा जितना हो सकें आप उन लोगों से प्रैविशी मेंटेन लखें अपनी बातों को उनके सामने या आपने किसी या किसी भी यादी आपकी female friend है थोड़ी सी दूरी आविशक हो जाएगी अन्यथा समझ से आ सकती है आती ही है ऐसा नहीं कि नहीं आती है या इसका कोई remedy है कुछ भी कर लिजे 25% यादी आपको ये नुकसान पहुंचा देगा तो फिर बहुत अच नुकसान हो जाएगा पैसे का नुकसान 25% उतना मायने नहीं रखता है आप recover कर लेते हैं लेकिन defame होने के बाद चीजने पहले जिसी नहीं हो पाती है आपको सला है आप सतर ग्रहिए जीवन में एक बार इसका असर देखनी को मिलता है वो मौका ना आए इस पर ध्यान लग मून माउंट मून माउंट हलका सा शिप्ट होता हुआ दिखरा है वेनस के तरफ अपने द्वारा लिएगे किसी ने किसी फैसले की वज़े से ही लूग जीवन में नुकसान उठाते हैं आपका नेटभीक है आप निटर है आप ड़रते नहीं किसी से मूफर्ट है जो दिल में है वो जबान पे है अगर किसी की कोई बात आपको बुरी लग जाती है तो मूपे कहना आप रिफर करते हैं ना कि बीट पीछे आपके मर्कुरी के मांट पे कई स्क्वाइर के साइन है ये आपको खास बनाता है अच्छा बनाता है आपके भागे कोदे करता है आपको पोटिक्शन देता है अब स्क्वाइर के साइन के होने से आपको क्या बेनेफिट मिलेगा आपके दुश्मन यदि आपको या कोई भ बच्शा परदान करता है आपको आपके लेवल से किसी भी दिश्टिक राख उन्न में चाहिए वह आपकी सममान की बात हो पैसे की बात हो आपको गिर नहीं देता कि अपनी बात आप कहने ही पाते हैं दूसरों की समस्याओं को अत्यधिक गहनता से तु नहीं समझ पाते हैं लेकिन हाँ समझने की कोशिश करते हैं लाइफ पार्टनर देखने में आपकी बहुत ज़्यादा खुबसूरत होंगी गुर्लुकिंग होंगी और हलका सा बहुत अदिदिग नहीं हलका सा टॉमिनेटिंग नेचर होगा उनका अभी काम करते हैं इस वाइस अनलाइसस बढ़ाते हैं फिर देखते हैं आपके जीवन में कब क्या चंजिस आने जारी है यदि आपकी लखलायन के साथ इस तरह से सीड़ी नुमा आकिरती बनती है ऐसे लोग अपने जीवन में पैसा बहुत बनाते हैं प्रोपर्टी बहु 17 से पहले तक की लाइब तो ठीक है आपकी लिएकर 17 के बाद से 17 अन हाफ के बाद से चीज़ें अचानक से बदलती भी दिखाई दे रही हैं इशूज आ रहे हैं समस्याइं आ रही हैं चेंजिस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं 17 से लेकर के 20 तक 17 इशूज आए 18 में आए 19 में और 20 में 20 में आए हर दो साल पर कोई न कोई समस्याइं आपके जीवन में आते भी दिखाई दे रही हैं वजह जो भी हो 21 से जीवन को नहीं दिशा मिलती भी दिख रही है 25 में आपशूट है खुशे मिलेगी लेकिन 21 से लाइफ आपका ट्रैक पे आता हुआ दिखाई दे रहा है ट्रैक पे आने की कोशिश में जीवन है 28 में या तो रिष्टा तै होगा आपका या शादी होगी यदि शादी होती है नहीं आपके जगा या तो रिष्टा तै होगा मतलब से शादी होगी या फिर इन्वेस्टमेंट जाएगा लेकिन ज़्यादा चांस मुझे शादी के लग रहे है 28 के आसपस आपकी आपकी यहाँ पर आपकी रहो की लाइस हलकी सी नीचे के तरफ मूब कर रही है ये बदाती है कि लोगों की शादी इनके पसंद से होती है 23 में भी कुछ ने कुछ चेंज आतावा देख रहा है या तो रिष्टाते होगा या कोई ने कोई समस्या 23 में 28 में इन्वेस्टमेंट जाएगा ये शादी होगी 30 एंद हाफ में कोई ने कोई चेंज आतावा देख रहा है 32 एंद 33 आफशूट है कुछ ये मिलती भी दिख रही है 34 में कोई ने कोई चेंज आतावा दिखाई दे रहा है 34 एंद हाफ का ये चेंज है 35 36 लगातार आपशूट है खुशे मिलती भी दिख रही है 38 के आसपस या तो इशोज आएंगे इन्वेस्टमेंट जाएगा 39 40 41 42 43 लगातार आपशूट जारें खुशे आती भी दिखाई दे रही है 44 में कोई ना कोई शूज आतावा समस्य आती वे दिखाई देरी 44 में 46 48 52 54 57 60 60 में ही चेंज आ रहा है बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा जीवन को बिल्कुल नई दिशा मिलती भी दिख रही है स्टेटस में भी चेंज आता देख रहा है पहले से कहीं बेतर पोजिशन पर आप दिखाई देना है जाते हुए आपकी जीवन का सबसे अच्छा टाइम इनिशेट होगा 29 के आसपस से चीजने बेतर हो जाएंगी आपको आपकी काम की हिसाब से सफल्दा मिलती भी दिखाई दे रही है लेकिन एक ही प्रॉब्लम है तो उसको विखर के थोड़ा सा ध्यान रखना है आप मंगलवार को हनवान चालीसा का याद से प्लीज आप पार्ट करने स्टार्ट कर दिजेगा क्योंकि जब मैंने कहा है हेल्द इशूस आएंगी तो आ सकते हैं इसलिए उसको थोड़ा सीजली लेना है केतु के मांट पे ट्राइंगल का पाया जाना आध्यात्मिक दिश्टी कून से एक मिनट आपको आध्यात्मिक दिश्टी कून से यह आपको उम्र की साथ धर्म की तरफ धर्म की तरफ जुकाओ बनतावा दिखाई देरें मैं शब्द भूल गया है मैं जिक्या कहना चाहिए आप आप ऐसे मान के चलिए कि सटी का शब्द अभी मैं नहीं सोच पा रहे हूं धर्मिक्ता के तरफ जुकाओ होगा और आपका भगवान के साथ कनेक्शन आपको फील होगा इस तरह से आपके जीवन में कुछ बदलाव आएगा जैसे जैसे उम्र बढ़ते चाहिए आपको फील होगा कि आपके आसपस एक का देखिए इश्वर को मानना और फील करनी में लुकर होता हैना जैसे माल लीजे हमारी पूर्वजों ने कहा हमारे माता पिता कहते हैं कि Verगवान है हम माल लेते हैं लेकिन क्या बहुत कम लोग होते हैं जो फील करवाते हैं आप जैसे लोग इश्वर शक्ति को फील कर पाएंगंगे जैसे जिसे उम्र बढ़ते जाएगी धार मिक तभी आपके अंदर बढ़ती चली जाएगी इसके साथ ही यह ट्राइंगल आपको पुस्ताइनी जमीन जादा दिलवाता है अति देख वातरा में यह होती है मिडल फिंगर यह होती है रिंग फिंगर इसके बीच में एक लाइन का होना दो लाइन का होना तीन है किसी हाथ में तीन होते हैं या उससे ज्यादा होता है अब इसका क्या मतलब होता है एक लाइन है यदि तो आपको सफलता और बड़ी है मालेच यहां तक सफलता कमाईयों में मिल जाती है। आपकी काभिलीद से कहीं जादा आपको मह précisता है। लेकिन वहीं यदि दो लाइन या तीन लाइन हैं तो पिर सफलता आपको टेवी़ से मिल आपका मूलांक है। आपका मूलांक भी एक और भाग्यांक भी है यह combination आपको खास बनाता है ऐसे लोग जन्मजात भागेशाली होते हैं भाग्ये इनका दास होता है एक तरसी मान के चलिए कितनी भी समस्याइं आजाएं जिस भी काम में ये हाथ डाल देंगे वो काम एकदम से चमकने लग जाएगा भाग्ये इनके पीछे पीछे चलता है आप इनके साथ बिजनस केजिए या कोई भी काम आपको इनिशेट करवाना है यदि अन्शमात्र भी इनका नाम उस काम से जुड़ेगा तो आव्यसी बात है नुकसान नहीं जाएगा बलकि कई गुणा आपको फायदा होगा ये इतने भागेशालिक होते हैं वनवन के आँकरे वाले किसी भी शेत्र में चले जाए चाहिए वपार की शेत्र में हो या फिर प्रावेट जॉब में हो गवर्मन जॉब में हो नंबर वन बनने की चाहत होती है और बनते भी हैं काबलियत होती है ज्यानी होते हैं कर्मत होते हैं काम करना चाहते हैं रज़ा मंदे के साथ जबरदस्ती नहीं आपके लिए कुछ भी करने को त्यार हो जाएंगे जहां आपने जबरदस्ती दिखाई या रॉप दिखाया ये फिर आपकी एक भी बात नहीं सुनेंगे इनका प्रचंड रूप या प्रचंड गुस्सा आपको जहिलना पड़ जाएं तो कभे भी इनसे उलजने की कोशिश मत कीजेगा जितना हो सके आसानी से इनसे बात कीजे आराम से बात कीजे ये सभी की सुनते हैं ऐसा नहीं कि आपकी नहीं सुनेंगे हाले किन अगर आप इनके उपर चड़ने की कोशिश करेंगे इनको दवाने का परियास करेंगे या इनको बिना मतलब का गलत सावित करने की कोशिश में लगे रहेंगे फिर तो ये किसी की नहीं सुनेंगे मतलब एक सूरे की तरह चमक होती है और उन्ही तरह प्रचन रोग्याने गुस्सा भी होता है अंदर में बट हर जगे गुस्सा नहीं निकालते हैं कि समझदार होते हैं आपका जन्म जिस डेट को हुआ है नहीं जिस साल के जिस मंद के जिस डेट को हुआ है आपके साथ जितने ही लोग में पैदा हुए थी उस देल उन सभी के अंदर ये गुण पाए जाएंगे और जो भी बाते मैं बताने जा रहे हूं वो सभी उन सभी के आपके सबसे या फेवरिट या आप जिस ग्रह के फेवरिट हैं वो हैं वेनस एंड सन यानि शुक्रदेव और सुर्यदेव का की किटवा दृष्टी हमेशा आप पे बने रहेगी शुक्रदेव आपको लग्जीरियस लाइफ देगा दुनिया भर की चकाचॉन से भरी जिन् ये योग बहुत शक्तिशाली होता है जब आपके देट अब बर्थ के साथ सुर्य और शुक्र का मिलन होता है आपके लिए सबसे अच्छा आंक रहने जा रहा है एक, दो और छे किसे भी मंद के एक तारीक, दो तारीक, छे तारीक, दस, ग्यारा, पंदरा, एंड उन्निस, बेस, चौबिस, आपके लिए लखी रहने वाला है येलो का सबी, जितने भी शेड होते हैं येलो के, आप सुनेरा ले ले लीजे, गूर्डन ले ले लीजे, पीला ले लीजे, या फिर आप, कैसा भी शेड, येलो का अंश्वी यदिसमें हैं, आपके लिए बहुत इसके साथ ही ब्लो के सभी शेड आपके लिए शोफलदाई होंगे, वाइट काफी अच्छा रहेगा, आपको सला है, आप कुछ नगुछ पीला वस्त रहीगा, पीला कपड़ आपने पास हमेशे रख कीजे, ये आपके लिए सही रहेगा, ग्रीन कलर भी ग्रीन के सभी शेड शुफलनाई होगे आपके लिए भागी को चमकाने वाले रत्न की बात की जाए आपके लिए हीरा पुखराज अंबर मैं दूसरा अंबर भी सही देगा आपके लिए बस ये तीन सबसे अच्छा यदि आप हीरा पहनते हैं ये आपके सन की इफिसेंसी को बढ़ा देगा एक तो सन आपके डेटो बर्थ के साथ भी है मुलांग भी है बाग्यांग भी है यदि आप हीरा पहनते हैं तो आपके लिए बहुत शुब रहने वाला है अब आपके सवालों का जबाब देते हैं आपको सन रूल कर रहे हैं आप किसी भी शेत्रे में प्रतिबंध रहने वाले लोगों में से नहीं आते हैं यदि सिक्षा के तरफ जुको है आपका आप बनना चाहते हैं जैसी लाइफ लाइफ लाइन आपकी है आप जैसे लोग का I.S.I.P.S. या PCS आफिसर बनते हैं ऐसे गर्वर्मेंट जॉब के सभी साइन है आपके हाथ में आपको यदि गर्वर्मेंट जॉब के तरफ मोग करन हैं लगे अपनी अ आपके अंदर जो बॉद ही क्या है। उसके लिए व्द्वापार जर्द अच्छा नहीं पर आएगा। शादे आप की पसंद से ही होगी किसे दूसरोग के पसंद से बशन को से योग पाएं लिकिन हाँ किस से होंगी क्या होगी लेकिन आपके पसंद से होगी बस इतना मैं बताना चाहूँगी बस आज के लिए इतना ही चेक के रन बावाए